यार इस वक्त AKTU के छात्रों के लिए एक बड़ी अपडेट सामने निकल के आ रही है। सामने ये अपडेट ये है कि भैया online exam को लेकर कल छात्रों का लखनऊ चलो महाअभियान। जी हाँ, छात्र लगातार online exam के प्रयास में हैं और पूरी ताकत झोंक दिए हैं। पर डे अब मैं आपको बता दूं करीब 2000 से ज़्यादा ट्वीट होते हैं, hashtag AKTU online exam, online exam लेके रहेंगे, ऐसा ऐसा करके। <clears throat> अब मैं आपको बता दूं कि online exam की जो स्थिति है वो सच में अब पैदा हो रही है। पीसीआई ने क्या अपडेट दिया है, इसके अलावा कल जो डेट है वो है 23 दिसंबर 2021, छात्र लखनऊ जाने के फिराक में है और लंबी कह सकते हैं आवाज़ उठा रहे हैं कि सभी लोग लखनऊ पहुंचो और इस मुहिम का हिस्सा बनो। तो आप लोगों की कई सारे इंस्टा पे मैसेज आए कि सर आप AKTU के टॉपिक पर क्यों वीडियो नहीं बना रहे हैं। तो हालांकि मैं भी बिजी था, लेकिन आप लोगों के कहने पे एक वीडियो फाइनली ला रहा हूँ। इस वीडियो में हम सारी अपडेट्स के बारे में जानेंगे, ओमिक्रॉन का क्या अपडेट है, किस यूनिवर्सिटी ने online exam कराया, क्या कुछ अपडेट है, सब कुछ आपको मैं इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हो तो कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो लगे हाथ। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पंडित संजय शर्मा इन्होंने भी क्या कहा है कि जैसे तुमको अपनी जान प्यारी है, छात्र देश का भविष्य है और छात्रों को भी जान जो है वो अनमोल है। हैशटैग ब्रह्मसेना, तुम्हें छात्रों की ज़िंदगी से खिलवाड़ करने का कोई भी अधिकार नहीं है। यदि लखनऊ की सड़कों पर उतरने का माहौल ख़राब हुआ तो फिर ब्रह्मसेना को दोष मत देना। तो यहाँ पे देखिए बड़े-बड़े जो सपोर्ट्स हैं वो सामने निकल के आ रहे हैं और AKTU छात्रों के साथ ये सपोर्ट आ रहा है। कहीं ना कहीं यार AKTU को भी चाहिए कि फैसला ले ले। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी यूनिवर्सिटी ने online exam conduct कराने का फैसला लिया है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि डेढ़ से तीन दिन में दुगना हो रहा है ओमिक्रॉन का केस। जी हाँ, यहाँ पे एक अपडेट भी है कि इसमें बताया जा रहा है कि दो दिन के अंदर ओमिक्रॉन जो है वो दो से तीन दिन के अंदर दुगना हो जा रहा है। तो भाई केसेस जो हैं वो 225 के ऊपर हो चुके हैं अपने यूपी में, अब सॉरी अपने भारत में, और आ, करीब नौ साढ़े नौ हज़ार केसेस कोविड के पर डे आ रहे हैं। लेकिन अभी भी इनको online exam का तो छोड़िए, ऑफलाइन एग्ज़ाम के ही धुन में मस्त हैं AKTU, और ना ही कोई जवाब दे रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे मनमानी कोई यूनिवर्सिटी कर, काम कर रहा हो, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। इनको मालूम होना चाहिए कि छात्रों से यूनिवर्सिटी चलती है, यूनिवर्सिटी से छात्र नहीं चलते। समझ रहे हैं? अगर सभी छात्र नहीं पढ़ेंगे तो फिर कौन सी यूनिवर्सिटी चलने वाली है, फ्लॉप हो जाएगी, बंद हो जाएगी। <clears throat> समझो बात को गाइस। सबसे पहले तो आप लोग एक काम करो, <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करो और गाइस ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्वीट करो। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल को मेरे ज्वाइन कर लो। कल लखनऊ में क्या अपडेट होगी सब कुछ मैं आपको यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने बता दूंगा और टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स दूंगा। अब हर एक अपडेट को वीडियो के माध्यम से तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन हाँ हर अपडेट को मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। हमारे ट्विटर हैंडल अकाउंट को फॉलो कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि कल जो छात्र इंटरेस्टेड हैं वो जा सकते हैं, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। या फिर आप ऑफलाइन जो है वो हाँ, न जाके ऑनलाइन भी आप ट्वीट कर सकते हैं, माहौल बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए यूजी की फाइनल परीक्षाएँ हो सकती हैं ऑनलाइन, तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने स्नातक की वार्षिक परीक्षाएँ जो है वो ऑनलाइन कराने का फैसला लिया और शेड्यूल भी जारी कर दिया। अगर स्थितियां सामान्य रही तो फिर परीक्षाएं जो है वो ऑफलाइन कराई जाएंगी। और परंतु बताया जा रहा है कि कोरोना और भी खतरनाक वेरिएंट का रूप ले रहा है, उसके कारण स्कूल कॉलेज जो है फिर से बंद किया जा सकता है। ऐसे में विश्वविद्यालय द्वारा प्रस्तावित वार्षिक परीक्षा जो है वो ऑनलाइन ली जा सकती है। तो गाइस यहाँ पे आपको बता दूँ कि बड़े-बड़े यूनिवर्सिटी जो है वो धीरे-धीरे अपने स्कूल कॉलेज को बंद करना शुरू कर दिए हैं। और यहाँ पे देखिए इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भी कह रहा है कि एग्ज़ाम अगर स्थितियाँ सामान्य नहीं रही तो ऑनलाइन होगा, अदरवाइज़ अगर सामान्य रही तो ही ऑफलाइन होगा। देखिए और एक ए के टी यू है, इसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। अभी आज 28 को एग्ज़ाम शुरू है, आज 22 तारीख है, अभी 6 दिन का है। 6 दिन में केसेस में भी 500 प्लस हो जाएँ, ओमिक्रॉन के 10,000 के ऊपर केसेस आने लगे, भाई रिस्क तो है ना। इसके अलावा देखिए ट्विटर पे और भी कई सारे ऐसे च-, अ, वायरल हो रहे हैं चीज़ें। यहाँ पे देखिए 23 दिसंबर को लखनऊ चलो, भारतीय स्टूडेंट एसोसिएशन के A K T U online exam conduct कराने होती, मैं मुखिया गुज्जर, छात्र नेता पवन भड़ाना। यहाँ पे देखिए पवन भड़ाना का मैंने कल या परसों वाले वीडियो में एक ट्वीट भी दिखाया था और यहाँ पे इनका एक पोस्टर भी है जिसमें ये कह रहे हैं कि ए के टी यू के सभी छात्र 23 दिसंबर को लखनऊ चले, मैं भी आ रहा हूँ। यहाँ पे देखिए भारतीय स्टूडेंट एसोसिएशन, यहाँ पे इनको यहाँ से भी मदद मिल रही है के टी यू के छात्रों को। ऐसे कई सारी चीज़ें आप टेलीग्राम सॉरी ट्विटर पे देख सकते हो। और यहाँ पे देखिए ये माना जा रहा है कि मा-, <clears throat> विनीत कंसल जी से प्रश्न है कि मानो तो यूनिवर्सिटी व शिक्षक उनके लिए सभी छात्र पुत्र पुत्री के समान हैं, तो कोई भी पिता अपने बच्चों को जानबूझ के खतरे में कैसे ढकेल सकता है। और मुख्यमंत्री योगी जी से भी मुहिम की जा रही है, तो भाई आप लोग भी at the rate my me Yogi Adityanath इसको और A K T U exam online exam, A K T U exam postpone, इस पर आप लोग ट्वीट कर सकते हो। पर डे मैं कहूँगा ट्वीट करो, एक दो लोग, एक दो लोग नहीं सॉरी, एक दो ट्वीट पर डे करो। और हर्ष मौर्य का कहना है the voice of youth can not be suppressed, our demand are legitimate and government must have to intervene. तो यहाँ पे देखिए जो हम यूथ हैं, हमारे आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता, हमारा जो, अ, मांग है वो बेबुनियादी नहीं है, बेवजह नहीं है, इसके पीछे वजह है और इससे ज़्यादा हम अत्याचार नहीं सहन कर सकते। तो ऐसे लगातार जो हैं वो ट्वीट ए के टी यू के छात्रों के द्वारा हो रहे हैं बड़े लेवल पे, और आप लोग भी चाहें तो इंटरेस्टेड हैं तो कर सकते हैं। बाकी का मैं तो कहूँगा कि जिन छात्रों का ऑफलाइन एग्जाम है थर्ड ईयर फाइनल ईयर, <coughs> वो लोग भाई चुप मार के पढ़ाई करो और ऑनलाइन ट्वीट करो। ऑफलाइन लखनऊ जाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। और मुझे नहीं लगता कि ए के टी यू सुधरने वाला है। देखिए अभी क्या है कि जो मुझे जानकारी सामने निकल के आई है, हो सके 28 तारीख से यूपी में सभी यूनिवर्सिटीज़ जो है वो 5 जनवरी के लिए बंद कर दिए जाएँ, पाँच छः दिन के लिए, जिनका एग्ज़ाम है उनको छोड़ के। तो भाई अगर ऐसा हुआ तो फिर देखो ए के टी यू क्या करता है। जो कुछ भी होगा हम वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे, और जो कुछ हम वीडियो के माध्यम से नहीं बताते हैं टेलीग्राम चैनल पे बता देते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, इस वीडियो को शेयर कर दो। वीडियो को अगर आप शेयर नहीं कर पा रहे हैं तो फिर online exam मत सोचिए, सोचना भी पाप है आपके लिए। और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हो तो सब्सक्राइब कर दो भाई, वीडियोस को देख रहे हो सब्सक्राइब भी कर दो, क्योंकि हर छोटी बड़ी अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो चलिए guys, thanks for watching Prakash EDUTECH, जय हिंद।